नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में है पंचायती राज एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था का भाग दूसरा। दोस्तों, भाग एक पहले ही अपलोड किया जा चुका है, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यदि आपने वह भाग वन नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इसको देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में है पंचायती राज से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि मध्य प्रदेश पटवारी की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदन है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर जो दोस्त मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, उनसे निवेदन है कि वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी मैं अगला नया वीडियो डालूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न रहेगा, पंचायती राज या स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है? तो दोस्तों, इसका आंसर रहेगा लॉर्ड रिपन को। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, पंचायत संविधान के किस भाग तथा अनुच्छेद में पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया है? दोस्तों, इसका आंसर रहेगा संविधान के भाग 9 तथा अनुच्छेद 40 में पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन किया गया है। दोस्तों, तीसरा प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था किस पर आधारित है? तो दोस्तों, इसका आंसर है सत्ता के विकेंद्रीकरण पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? दोस्तों, इसका आंसर है जनता को प्रशासन में भागीदारी योग्य बनाना। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था में पंचायत समिति किस पर गठित है? तो दोस्तों, इसका आंसर है ब्लॉक स्तर पर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था का वर्णन है? दोस्तों, इसका आंसर रहेगा नीति निर्देशक सिद्धांत पर। सातवां प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस संशोधन द्वारा पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? दोस्तों, इसका आंसर रहेगा तिहत्तरवें संविधान संशोधन। इसके बाद आठवां प्रश्न है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है? दोस्तों, इसका आंसर रहेगा ग्यारहवीं अनुसूची, जो कि पंचायती राज से संबंधित है। इसके बाद नौवां प्रश्न है, पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन हेतु कौन उत्तरदायी होता है? दोस्तों, इसका आंसर है राज्य निर्वाचन आयोग और राज्य सरकार ही राज्यों में पंचायत का चुनाव करवा सकती है। दोस्तों, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, भारत में पंचायती राज अधिनियम कब लागू हुआ? दोस्तों इसका आंसर है अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है, सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था कहाँ लागू की गई? तो दोस्तों इसका आंसर है उन्नीस सौ उनसठ को नागौर जिले में राजस्थान में पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लागू की गई। दोस्तों बारहवां प्रश्न है, देश में सामाजिक व सांस्कृतिक उत्थान के लिए कौन सा कार्यक्रम चलाया गया? दोस्तों इसका आंसर है सामुदायिक विकास कार्यक्रम। अगला तेरहवां प्रश्न है, भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब आरंभ हुआ था? तो दोस्तों इसका आंसर है दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन से। दोस्तों इसके बाद अगला प्रश्न है, किसकी सिफारिश पर भारत में पंचायती राज व्यवस्था की स्थापना की गई? दोस्तों इसका आंसर है बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर। दोस्तों पंद्रहवां प्रश्न है, पंचायती राज की सबसे छोटी इकाई क्या है? इसका आंसर है ग्राम पंचायत। इसके बाद सोलहवां प्रश्न है दोस्तों, पंचायती राज संस्थाएं निधि हेतु किस पर निर्भर हैं? तो इसका आंसर रहता है सरकारी अनुदान पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम किस समिति की सिफारिश पर प्रारंभ किया गया? इसका आंसर है के एम मुंशी समिति द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न है, ग्राम पंचायतों की आय का स्रोत क्या है? दोस्तों इसका आंसर है मेला व बाजार कर। इसके बाद अगला प्रश्न है, किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली नहीं है? दोस्तों इनका इसका आंसर है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में पंचायती राज प्रणाली नहीं है। इसके बाद अगला प्रश्न है दोस्तों, पंचायती राज प्रणाली में ग्राम पंचायत का गठन किस स्तर पर होता है? इसका आंसर है ग्राम स्तर पर। इसके बाद अगला प्रश्न है, पंचायती राज संस्था का कार्यकाल कितना होता है? दोस्तों इसका आंसर है पाँच वर्ष। इसके बाद अगला प्रश्न है, बाय पंचायत में चुनाव हेतु निर्णय कौन करता है? इसका आंसर है दोस्तों राज्य सरकार। इसके बाद तीसवां प्रश्न है, यदि पंचायत को भंग किया जाता है तो निर्वाचन कितने समय के अंदर आवश्यक है? दोस्तों इसका आंसर है छः माह के अंदर। इसके बाद चौबीसवां प्रश्न है, पंचायती राज के सुधार हेतु कौन-कौन सी समिति बनाई गई?
थी? दोस्तों इसका आंसर है सबसे पहले बलवंत राय मेहता समिति बनी दोस्तों, उसके बाद अशोक मेहता समिति, उसके बाद पी बी के राव समिति और उसके बाद एल एम सिंघवी समिति और दोस्तों सबसे लास्ट में पी के युगन समिति बनी थी। दोस्तों अगला प्रश्न और इस वीडियो का लास्टवा प्रश्न है, सर्वप्रथम किस राज्य में पूर्ण से पंचायती राज लागू हुआ था? दोस्तों इसका आंसर है आंध्र प्रदेश। दोस्तों यह 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को संपूर्ण राज्य में लागू हुआ था। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं एक ऐसे ही वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय।